Hello friends, welcome to my YouTube channel Samarpan the learning point. आज मैं आप लोगों के लिए जीके के तीस क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स, ये वे क्वेश्चन हैं जो लगभग प्रत्येक एग्जाम में रिपीट होते हैं और उम्मीद है आगे भी ये क्वेश्चंस रिपीट होंगे। इसलिए जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वे लोग इस वीडियो को पूरा देखने का प्रयास करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, यदि किसी सामान विधेयक पर राज्यसभा और लोकसभा के बीच गतिरोध आता है तो उसका समाधान कौन करेगा? तो उसका समाधान संसद का संयुक्त सत्र करेगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 324 किससे संबंधित है? तो ये मुख्य निर्वाचन आयुक्त की शक्तियों और कार्य से संबंधित है। All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Lala Lajpat Rai All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष थे। कौन सी वातावरणीय परत सूर्य की परावैगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है? तो वो परत है ओजोन मंडल। मानव शरीर में कौन सा हार्मोन रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को नियंत्रित करता है? तो उस हार्मोन का नाम है पैराथायराइड हार्मोन। स्मृति कोष मतलब मेमोरी के लिए चुंबकीय ड्रम का प्रयोग करने वाला प्रथम कंप्यूटर कौन सा था? तो उस कंप्यूटर का नाम है आईबीएम 650। वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में सबसे पहले किस देश में पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन औपचारिक रूप से स्थापित किया गया था? तो उस वह देश है यूनाइटेड स्टेट्स। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का प्रथम गैर अंग्रेज अध्यक्ष कौन चुना गया था? साइडर बॉलकॉट को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का प्रथम गैर अंग्रेज अध्यक्ष चुना गया था।
मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार से किसे सर्वप्रथम सम्मानित किया गया था? लाल बहादुर शास्त्री को मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार से सर्वप्रथम सम्मानित किया गया था। मदन मोहन मालवीय को महामना की पदवी किसने दी थी? महात्मा गांधी ने मदन मोहन मालवीय को महामना की पदवी दी थी। यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में सेनेटर के रूप में प्रवेश करने वाला पहला हिंदू अमेरिकन है तुलसी गबार्ड। भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था? लॉर्ड लिनलिथगो भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय था। भारत सरकार अधिनियम 1935 को दासता का नया घोषणा पत्र किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत सरकार अधिनियम 1935 को दासता का नया घोषणा पत्र कहा था। भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? भाग फोर के ए में मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं। सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? सरगासो समुद्र अटलांटिक महासागर में स्थित है। किस हार्मोन को आपातकालिक हार्मोन कहते हैं? इंसुलिन को आपातकालिक हार्मोन कहते हैं। प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की? तो ये खोज मैक्सवेल ने की और ये खोज अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में की गई थी। पूना समझौता किसके बीच हुआ था? तो ये महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था। पूना समझौता 24 सितंबर 1932 ईस्वी में हुई थी। पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है? हाइड्रोजनित वेफर में पीतल निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित था? तो यह साइमन कमीशन पर आधारित था। मध्यम रेंज के मौसम पूर्वानुमान के लिए भारत सरकार द्वारा सबसे पहले कौन सा कंप्यूटर खरीदा गया? क्रे एक्स एम पी चौदह मध्यम रेंज के मौसम पूर्वानुमान के लिए भारत द्वारा सबसे पहले खरीदा गया कंप्यूटर है। भारतीय संविधान का अभिरक्षक कौन है? भारत का मुख्य न्यायाधीश भारतीय संविधान का अभिरक्षक है। किसने कहा था सत्य परम तत्व है और वह ईश्वर है? तो ये कथन महात्मा गांधी ने कहे थे। लिच्छवी दौहित्र किसे कहते हैं? समुद्रगुप्त को लिच्छवी दौहित्र कहते हैं और समुद्रगुप्त को ही भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी कहते हैं? तो ये पंचमढ़ी को सतपुड़ा की रानी कहते हैं और यह पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में है। भारत के निर्विरोध उपराष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया था? तो डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा को चुना गया था और ये अपने कार्यकाल में 3 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में लिए थे। कौन दुनिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं? वेलेंटीना तेरेश्कोवा दुनिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं और ये वेलेंटीना तेरेश्कोवा रूस की रहने वाली थी। किस शैवाल को अंतरिक्ष शैवाल के रूप में भी जाना जाता है? क्लोरेला को अंतरिक्ष शैवाल के रूप में भी जाना जाता है। चंद्रमा पर सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? लिवनिट्ज पर्वत चंद्रमा पर सबसे ऊंचा पर्वत है।
वह प्रथम महिला कौन थी जिसने सात प्रमुख सागर तैरकर पार किए? वह बुला चौधरी थी, जिन्होंने सात प्रमुख सागर तैरकर पार किए। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आज का हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और अगर वीडियो में कुछ कमी हो तो उसे सुधार करने के लिए कमेंट करें। तथा हमारे चैनल पे जो लोग नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। धन्यवाद।